Mental health during pandemic, हमने मेंटल हेल्थ की पहले भी बात की है, तो अब हम उसकी एप्लीकेशंस वाले मॉड्यूल में यहाँ कैसे आए हैं की वजह है। pandemic या एपिडेमिक का, एपिडेमिक का मतलब ये होता है कि वो अक्रॉस फैली है बहुत बड़े एरिया में। ये जो pandemic, इसको कोविड नाइन्टीन को इसलिए कहा गया क्योंकि पूरी दुनिया में तकरीबन फैली। अच्छा, शुरू में कुछ कंट्रीज़ में रेशो कम था, कोई केस हमारे यहाँ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी तक नहीं था। आठ मार्च के बाद मुझे याद है कि वो ट्वेंटियथ मार्च तक वो एक आध एक आध आने लगा। चाइना से जी शुरू हुआ है, अमेरिका में कैसे ऊपर जा रहा है, हम हर वक्त वो नक्शे देखते रहते थे कहाँ कितने केस रोज़ रिपोर्ट हो रहे हैं। क्योंकि ये पूरी दुनिया में थी तो ज़ाहिर है उसके असरात भी पूरी दुनिया में हैं, और वो असरात सिर्फ हेल्थ पे नहीं है, वो हेल्थ केयर सिस्टम पे भी हैं, वो इंसानों की नफ्सियात पे भी हैं, इंसानों के इमोशंस पे भी हैं, उनकी फैमिली लाइफ पे भी हैं, वर्क लाइफ पे भी हैं और इकोनॉमी पे भी हैं, और सिटी की जो जनरली लाइफ थी उस पे भी थे। इन्वायरमेंट पे तो बहुत ही पॉजिटिव थे, वो तो बहुत ही अच्छा था, साफ आसमान, उड़ते हुए परिंदे, सड़कों पे धुआं नहीं है, फैक्ट्रियों का धुआं नहीं है, कहीं कहीं क्राउडिंग नहीं है। It was a very peaceful time. तो उसने और भी सोचने का मौका दिया कि अगर हम इन दिनों में ऐसा कर रहे हैं तो क्या चीज़ कम करनी चाहिए जिससे शहर इतनी बुरी तरह पोल्यूशन का शिकार हैं और इन्वायरमेंट ख़राब हो रही है। एनीवे, बिसाइड्स that, हम मेंटल हेल्थ की अगर बात करें तो इसमें इंटरनेशनल और लोकल स्टडीज़ हुई हैं, डिफरेंट कल्चर्स में जो है उसकी भी स्टडी हुई है। कनाडा की एविडेंस है, वहाँ डॉक्टर तैयब राशिद ने अक्रॉस कनाडा मेंटल हेल्थ का यंग लोगों पे कॉलेज स्कूलों में क्या असर हुआ है कोविड का, कौन सी चीज़ ज़्यादा कम थी, इसमें रिस्क फैक्टर्स क्या हैं, जैसे आप पहले से ज़हनी तौर पे जज्बाती तौर पे कमज़ोर हैं तो आपके अंदर रेजिलियंस कम है, आप में कुछ और ट्रेट्स कम है, तो फिर आपका ज़्यादा रिस्क है कि इससे आपको मेंटल हेल्थ इशू होगा, या आप लोनली हैं, आपके रिलेशंस कम हैं। बफर फैक्टर्स जो हैं वो आपके अंदर इनोवेटिव होना, क्रिएटिव होना, लोगों की हेल्प करने वाला होना, ऑप्टिमिस्टिक होना, इन चीज़ों को हम आगे भी देखेंगे। ये जो स्टडी है pandemic ऑन टीन में एज मेंटल हेल्थ, इसमें आप देख रहे हैं कि लड़कियों में क्या चीज़ ज़्यादा है और लड़कों में क्या चीज़ ज़्यादा है, डिप्रेशन किस में ज़्यादा है, वर्किंग फ्रॉम होम या फैमिली किस में है, एग्रेसिव बिहेवियर भी आया है, चिड़चिड़ापन भी आया है। तो इस तरह की ये एक अमेरिकन इफ़ेक्ट्स दिखाए हुए। जो चीज़ें मैंने कहा बफर फैक्टर्स हैं या हेल्पिंग है, ऑप्टिमिज्म, उम्मीद अच्छी रखना, प्रोएक्टिव अप्रोच, अब कोई नए तरीके से कुछ कर लेते हैं जी, उस तरह तो नहीं हो रहा जैसे पहले होता था, चीज़ें बंद हैं, हमें कुछ और करना होगा। लेस कन्फर्मिटी, आप लोगों की बात नहीं सुन रहे, भेड़ चाल में नहीं जा रहे, खुद फैसला कर रहे हैं।
कोई कह रहा है जी ये नहीं करना, कोई कह रहा है वो नहीं करना, कोई कह रहा है ऐसा हो जाता है, किसी को इतनी टेंशन है। तो वो जो है आप इनोवेशन अगर रखते हैं, आप नए तरीक़ों से चीज़ कर सकते हैं, तो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स कम हुए हैं, एंग्जाइटी कम हुई है और ज़िंदगी बेहतर रही है pandemic में भी। कम्युनिटी कोहेजन एक बड़ा फैक्टर है कि आपकी कम्युनिटी एक दूसरे से कितनी जुड़ी हुई है, हमसाया हमसाए का, फैमिली फैमिली का लोग किस तरह ख्याल रखते हैं। सर्वाइवल इंस्टिंक्ट जो कम एडवांटेज लोग थे, जो गरीब लोग थे, जो क्राउडेड एरियाज़ में रहते थे, जिनकी इनकम कम थी, एक घर में बहुत ज़्यादा लोग रहते थे, उनको तो बड़ा सर्वाइवल उनका था क्योंकि उनको पहले ही मुश्किल हालात की आदत है। उनमें केसेस भी कम थे, which is another debate altogether, but बहुत इंटरेस्टिंग बात। क्या कोविड एक डिस ईज थी एफ्लुएंट एंड एजुकेटेड की? साथ की गली से एक केस नहीं निकला, कच्ची आबादी डीएचए के पीछे है, गुलबर्ग के पीछे है, गार्डन टाउन के पीछे है, और गलियां की गलियां बड़े इन इलाकों में बंद कर दी गई क्योंकि वहाँ से जी रोज़ एम्बुलेंस आ रही है, लोगों को हो रहा है। तो क्या मसला क्या है? ये अमीर की डिजीज़ थी। अब it is being discussed all over Pakistan. एक आ, मुल्तान से आगे किसी गांव की एक खातून यहाँ काम करती थी, तो उसने कहा जी हम तो हॉस्पिटल जाते ही नहीं है कोविड में, क्योंकि वो बुखार हो जाए या फ्लू हो जाए हम हॉस्पिटल नहीं जाते, क्योंकि वो पकड़ के आपको कोविड डाल के और आपको एंटर कर लेते हैं, क्योंकि उन्होंने बताना होता है कि जी आज दस केस हुए। Now this may be misinformation, but by not going to hospital they didn't have COVID और did they have it? तो इसमें एक डिसएडवांटेज जो क्लास है उसकी, बाहर का मैं नहीं कह रही, पाकिस्तान के अंदर ये कल्चरल फ़र्क नज़र आया है। बहुत पढ़ना, बहुत रिसर्च करना, इतने केस फलां से हो जाता है, ये वैक्सीनेशन वो vaccination, that also increase the anxiety. More news you do, the more you get confused and more misinformation comes. ये भी एक स्टडी है, ये यूएस की है, वहाँ वाकई एंग्जाइटी डिप्रेशन थी, इंग्लैंड के भी लोगों ने ज़्यादा रिपोर्ट की थी। इसमें आपको वो नज़र आ रहा होगा anxiety and depression, anxiety and depression, anxiety and depression January and June 2019 में and second to seventh July 2020 में। ऑब्वियसली उसके बाद कितना फ़र्क आया, ठीक है। और जैसे मैंने पहले कहा कि ये आपके सर्वाइविंग फैक्टर्स हैं, इसके ऊपर हेल्प शुरू हो गई थी मेंटल हेल्थ में पूरी दुनिया में। Focus on what you can control, don't focus on what you can not control. ये एक बड़ा बड़ा लेसन होता है, जिन चीज़ों को हम कुछ कर नहीं सकते उसके बारे में बात कर करके लोगों ने एक दूसरे की ज़िंदगी हराम की हुई थी, ग्रुप्स बनाए हुए हैं, ये है कोविड, फलां है कोविड, ऐसे सुना वैसे सुना। तो कह रहे हैं लीस्ट एक्सपोजर होना चाहिए था सोशल मीडिया से, तो जिन लोगों ने कम किया है न्यूज़ सोर्सेज से उनको एक्चुअली एंग्जाइटी कम हुई है, जिन्होंने उस टाइम को इबादत के लिए, सोशल वर्क के लिए, नेचर को एंजॉय करने के लिए, कोई क्राफ्ट सीखने के लिए बैठ कर निटिंग कर रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं, कोई नए तरीक़ों से हमसायों से बात कर रहे हैं, पार्क्स में वॉक कर रहे हैं, पार्क्स में बर्थडे पार्टी कर रहे हैं, साइकिल चला रहे हैं, उनकी एंग्जाइटी डिप्रेशन जो है कम थी। और ये तकरीबन पूरी दुनिया के में यही चीज़ नज़र आई।